बिहार के कई जिलों में देशी शराब पीने से लगातार मौतें हो रही हैं, जिसको देखते हुए पटना से दरभंगा पहुंची उत्पाद विभाग की विशेष टीम ने दरभंगा पुलिस के सीआईडी टीम के साथ देशी शराब बनाने और बेचने वालों के खिलाफ छापेमारी की। ये छापेमारी शराब माफियाओं के खिलाफ अशोक पेपर मिल थाना क्षेत्र के मनोरथ गांव से की गई। यह एक घर और खेत से भारी मात्रा में देशी शराब बनाने का सामान जब्त किया गया। वहीं उत्पाद विभाग की टीम ने तुरंत कार्रवाई करते हुए अवैध देशी शराब को नष्ट कर दिया।
जो ऑपरेशन आप लोग कर रहे थे, इसमें क्या उपलब्धि हुई है?
आज हम लोग की पटना की टीम दरभंगा आया हुआ है छापेमारी के लिए उत्पाद विभाग से और सी आई सी I T Darbhanga थाना सब लोग मिल करके मनोरथा गांव में छापेमारी किए हैं मिश्री पट्टी मिश्रा पट्टी जिसमें हम लोगों को लगभग आठ लीटर देसी चुलाई शराब मिला है और लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ के जी महुआ मीठा मिला है।
सर, ये छापेमारी लगातार दरभंगा शहर में आप लोग करेंगे?
लगातार कर रहे हैं, करते रहेंगे भी।
अच्छा, क्या संदेश है सर शराबियों के लिए?
हम लोगों का तो एक ही है, शराब बंद, दूसरा कुछ नहीं, शराब बंद हो।
वहीं दरभंगा उत्पाद विभाग के इंस्पेक्टर सुदेश्वर रॉय ने कहा कि पटना से उत्पाद विभाग की टीम के साथ मिलकर कार्रवाई की गई है, जिसमें आठ लीटर चुल्लू दारू मिला है। साथ ही 225 लीटर कच्चे माल को नष्ट किया गया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए दरभंगा से सुनील की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।